Hello everyone, you are watching KYA English. आज हम बात करने वाले हैं कुछ नए टॉपिक के बारे में, जैसा कि हम रोज़ बात करते हैं। सो गाइस, उससे पहले I would like to ask you what's up. जैसा कि हमने कुछ वीडियोस से पहले वाली वीडियो में सीखा था व्हाट्सअप, किसी से भी पूछना हो कुछ नया कुछ पुराना, आप पूछ सकते हैं व्हाट्सअप। व्हाट्सअप आप दस बार बोलेंगे आप बोलना सीख जाएंगे। हालांकि व्हाट्सएप तो हम बोलना सीख गए क्योंकि हम व्हाट्सएप का यूज़ करते हैं चैटिंग करने के लिए, वीडियो कॉलिंग करने के लिए, एंड कभी-कभी हम उस पर chatting just for time pass भी कर सकते हैं और करते भी हैं। बट व्हाट्सअप का मतलब होता है, व्हाट्सएप और व्हाट्सअप में फ़र्क है, मैंने पीछे वाली वीडियो में बताया है। If you want to know आप पीछे वाली वीडियोस देख सकते हैं। सो गाइज, अगर आप मुझसे पूछेंगे what's up, so I will say to you that जैसा कि कल हमने सीखा था, Diwali is near here, Diwali बस आने ही वाली है, बहुत सारी तैयारियां चल रही हैं, मार्केट में बहुत सारा रश दिखाई देगा आपको, and you will also get the pollution. So guys, stay at home, घर पे रहने की कोशिश करिए, ज़्यादा से ज़्यादा आप काम एक ही एक ही शिफ्ट में अपने फिनिश कर लीजिए, बाहर जाना अवॉइड करिए, so that we can protect from pollution. अब बात करते हैं एक नए स्ट्रक्चर के बारे में। जैसा कि गाइज आपको बोर्ड पे दिखाई दे रहा होगा, यहाँ पे एक नया स्ट्रक्चर लिखा है I have. ध्यान से देखिएगा, मैंने एक सर्कल बनाया हुआ है, I have a car, ठीक है। I have, हालांकि हैव आपने बहुत सारी फॉर्म्स में पढ़ा हुआ होगा, बट हैव का जैसा कि मैंने आपको पहले भी बताया था, हैव का सभी जगह अलग-अलग होता है डिफरेंस, उसका अलग-अलग यूज़ होता है, बहुत सारे डिफरेंसेस होते हैं। यहाँ पे भी हैव का एक नया यूज़ है। जब भी हमें लगता हो कोई भी चीज़ हमारे पास है, हम अपने बारे में बोल रहे हैं, तो हम बोलेंगे I have, ठीक है। यहाँ पे हम एक्शन की बात नहीं कर रहे हैं, हम किसी भी चीज़ का अपने पास होना बताएंगे। जैसे कि मैंने बताया मेरे पास फाइव ड्रेसेस हैं, I have five dresses. मुझे बोलना है मेरे पास कार भी है, I have a car. मेरे पास फ़ोन भी है, I have a phone. मेरे पास बहुत सारी बुक्स हैं, I have so many books. जैसा कि आप देख सकते हैं गाइज, यहाँ पे मैंने एग्जाम्पल में आपको बताया है I have a car, do you have a car. Question में हम हाँ भी बोल सकते हैं, ना भी बोल सकते हैं, भाई मेरे पास कार है, हो सकता हो आपके पास ना हो, तो आपको ना में भी जवाब देना आना चाहिए। अब जैसा कि हमने अपने कैपेबिलिटीज़ के बारे में, जैसा कि हमारे पास जो भी चीज़ें हैं, मेरे पास बंगला है, मेरे पास गाड़ी है, मेरे पास बहुत सारे फैमिली मेम्बर्स हैं, मेरे पास सिस्टम भी है, कंप्यूटर है, लैपटॉप है, आ, बोल सकते हैं कि मेरे पास बाइक भी है, स्कूटी भी है, जो भी आपके पास है आपको बताना आना चाहिए मेरे पास ये है, I have. अभी मेरे पास खैर मार्कर है, so I have a marker. मेरे पास बहुत सारे स्टूडेंट्स हैं, I have so many students. मेरे पास ऑनलाइन स्टूडेंट्स हैं, I have online students, जो कि वीडियोस देख रहे हैं। तो वी आर द फैमिली, हम एक फैमिली की तरह काम करते हैं। अगर आपने चैनल को सब्सक्राइब कर लिया है तो you have been the part of our family, आप हमारे फैमिली का पार्ट बन चुके हैं। And you, you have been started speaking English, आपने हो सकता हो इंग्लिश बोलना भी स्टार्ट कर दिया हो, बट अगर नहीं किया तो यू मस्ट do that, आपको स्टार्ट कर देना चाहिए। अब देखते हैं कैसे हमें प्रैक्टिस करनी है।
इसकी बात करते हैं। मैंने बताया I have a car की जगह हम कुछ भी ले लेते हैं, मोबाइल ले लेते हैं। I have a mobile, मेरे हाथ में मोबाइल है और मैंने बोला भाई मेरे पास तो मोबाइल है, I have a mobile. अब मुझे आपके बारे में नहीं पता, अगर मुझे आपके बारे में पता है तो पूछने की ज़रूरत नहीं है। अगर मुझे आपके बारे में नहीं पता है तो मैं आपको पूछूंगी कि भाई आपके पास भी मोबाइल है क्या, तो मैं आपको बोलूँगी do you have a mobile. So guys हमें कुछ नहीं करना, स्ट्रक्चर हमारा यही रहना है। देखिए ध्यान से, do you have, और यहाँ पे हमें चीज़ का नाम लगा देना है जो भी आपके पास है या नहीं है। Do you have a mobile, तो आपको हो सकता हो आपके पास ना हो, अगर है भी तो हमें मना करना आना चाहिए कि हम इंग्लिश में उसे कैसे बताएंगे। तो मैं बोलूँगी I do not have a mobile, मेरे पास मोबाइल नहीं है, but I have a bike. So guys हमें क्या करना होता है जब हम जनरल लैंग्वेज में बात करते हैं, मैं आपको बताती हूँ हिंदी में हम कैसे बात करते हैं। जैसा कि मैंने बोला कि मेरे पास तो लैपटॉप है, तुम्हारे पास है, तो आपका जवाब मेरे लिए क्या होगा? आप बोलेंगे नहीं नहीं मेरे पास लैपटॉप नहीं है बट मेरे पास डेस्कटॉप है। हम ऐसे ही जवाब देते हैं, ऐसे ही हम हिंदी में बात करते हैं, सेम चीज़ हमें इंग्लिश में बात करनी है। तो आप बोलेंगे, आप बोलेंगे I do not have a laptop but I have a desktop. हमने दो सेंटेंस को कंबाइन कर दिया कि भाई मुझ पे ये नहीं है बट ये है। मैंने बोला मेरे पास डायमंड रिंग है, I have diamond ring. अब मैंने आपसे पूछ लिया भाई do you have diamond ring, तो आप बता सकते हैं नहीं नहीं मेरे पास डायमंड रिंग नहीं है, I do not have diamond ring but मेरे पास गोल्ड रिंग है, I have a gold ring. हमने बता दिया यहाँ पे हिंदी में कि भाई मेरे पास डायमंड रिंग नहीं है बट मेरे पास गोल्ड रिंग है। ठीक है, बात कर लेते हैं। मैंने कहा कि भाई मेरे पास, आ, ले लेते हैं, मेरे पास बहुत सारी किताबें हैं, I have so many books. Do you have so many books? तो आप मुझे जवाब देंगे नहीं नहीं मेरे पास बहुत सारी किताबें नहीं हैं बट मेरे पास बहुत सारी कॉपियाँ हैं। I do not have so many books but I have so many copies. So guys हमें ऐसे ही जवाब देना है, ऐसे ही क्वेश्चंस करने हैं, ऐसे ही आपको आंसर देना आना चाहिए। जैसा कि मैं बता देती हूँ आपको एक एग्जाम्पल में, मेरे पास रेड कलर की ड्रेस है, I have red colour dress. मैंने आपसे पूछा आपके पास रेड कलर ड्रेस है, do you have red colour dress? तो आप बोलेंगे नहीं नहीं भाई मेरे पास रेड कलर की नहीं है बट मेरे पास ब्लू कलर की ड्रेस है। तो आप बोलेंगे I do not have red colour dress but I have blue colour dress. So guys ये तो हमने अभी प्रैक्टिकली किया है, हमने एक प्ले करके इसको एक्सरसाइज में यूज़ किया है, हमने स्पीकिंग करने की कोशिश की है। बट अगर हम जनरल लैंग्वेज की बात करें तो जनरली हमें पूछना पड़ जाता है, जैसा कि थोड़े प्रैक्टिकल एग्जाम्पल्स ले लेते हैं जो आपकी लाइफ में हो सकता हो, आपने पूछा भी हो, हुए भी हो, आपने अपनी क्लास में गए और आपने अपना पेन चला के देखा, आपका पेन नहीं चला, तो आप अपने पार्टनर से पूछते हैं भैया पेन है तेरे पास क्या? तो हम उसको बोलेंगे do you have a pen. आप माइंड में अगर आप ध्यान से देख रहे हैं तो आपको सब कुछ समझ आ गया होगा। ये बोर्ड पे केवल मैं आपको एक हिंट देती हूँ कि आपको प्रैक्टिस कैसे करनी है, बट अगर आप जनरल लैंग्वेज की बात करें तो हम क्लास में पूछ लेते हैं अरे भाई ब्लू पेन है क्या तुझ पे, do you have blue pen. तो आपका पार्टनर हो सकता है उसके पास ब्लू पेन ना हो तो वो आपको बोलेगा I do not have blue pen but मेरे पास ब्लैक पेन है, but I have black pen. I hope this is very much clear to you, समझ आ गया होगा। एक एग्जाम्पल की और बात कर लेते हैं। मान लेते हैं आपको कहीं जाना है, आपके पास कोई व्हीकल नहीं है और आपने देखा कि उस टाइम पे आपको ऑटो रिक्शा बाकी जो भी आपका कन्वीनियंस है वो आपको कन्वेंसेस नहीं मिल पाते हैं जो आपके लिए कन्वीनियंट हैं। तो आप अपने पड़ोस में गए और आपने पड़ोसी से पूछा कि भैया आपके पास बाइक है क्या, डू you have bike. तो आपका पड़ोसी क्या बोलेगा कि भैया मुझ पर बाइक है नहीं बट मेरे पास साइकिल है, क्योंकि वो आपको डायरेक्टली तो मना नहीं करेगा, वो आपको बोलेगा I do not have bike. Structure वो यही यूज़ करेगा, I do not have bike but मेरे पास साइकिल है, आई हैव अ साइकिल। ठीक है, इससे क्या हुआ, इससे आपको बुरा नहीं लगा। ठीक है, अब बात कर लेते हैं एक एग्जाम्पल्स की और। मान लेते हैं कि आपने, आपको कहीं जाना है, आपको पार्टी में जाना है और आपने देखा, आपने अपनी कवर्ड से ड्रेस निकाली और ड्रेस में बहुत सारी सिकुड़न है और वो ऐसा लग रहा है कि उसको प्रेस करेंगे तभी पहनी जा सकती है। तो आपने देखा भाई प्रेस तो मेरे पास है नहीं, तो आपने क्या किया, आप अपने रूम से निकल के आपके अपने भाई के पास या अपने कलीग के पास या मान लेते हैं किसी अपने फैमिली मेम्बर्स के पास या अपने पड़ोसी के पास चले गए। आपने बोला भैया प्रेस है क्या, do you have iron. Press को हम अंग्रेजी में बोलते हैं आयरन, I R O N. ठीक है, डू यू हैव आयरन, तो उसने बोला हाँ मेरे पास है प्रेस। तो सिंपल भाषा में बोल देगा आपको यस आई हैव आयरन, और उसको मना करना होगा तो वो आपको बोलेगा I do not have a iron. समझ आ गया आपको। इसके बाद देखिए, ये तो हमारे एग्जाम्पल्स हैं, आपको प्रैक्टिस करनी है किसी भी चीज़ को लेके कर सकते हैं, जैसा आपको अच्छा लगे। जैसा कि मैंने ब्लू कलर की ड्रेस पहनी है और मैंने आपसे बोला भाई आपको आपके पास ब्लू कलर का नेल पेंट है क्या, तो आप बोल, मैं आपको बोलूँगी do you have blue colour nail paint? तो आप बोलेंगे नहीं, मेरे पास ब्लू कलर नहीं है, I do not have blue colour nail paint, but मेरे पास पिंक कलर का है, but I have pink colour nail paint. So guys this has been clear to you, ये आपको समझ आ गया। आपको इसकी प्रैक्टिस करनी है, बहुत सारी प्रैक्टिस करनी है, किसी भी चीज़ को लेके कर सकते हैं। जो भी चीज़ आपके पास है, जो भी स्पेशल चीज़ आपके पास है, आप उसकी बात कर सकते हैं, अपने पार्टनर से पूछ सकते हैं। मैंने आपको पूछने का भी तरीका बताया, जो चीज़ आपके पास है वो भी बताने का तरीका बताया, और जो चीज़ आपके पास नहीं है उसको बताने का भी मैंने तरीका बता दिया। इसका एक एडवांस स्ट्रक्चर है जो आपको नेक्स्ट क्लास में मिलेगा, ये आपको नेक्स्ट क्लास में मिलेगा। इसकी बात करेंगे हम नेक्स्ट क्लास में, क्योंकि अगर हमने दोनों एक साथ सीख लिया दोनों हौच पौच हो जाएगा, बट ये इसी से रिलेटेड है। So keep watching next video, next video आपको देखनी है जिससे कि आपका इसका, इसका एक एडवांस स्ट्रक्चर भी आप सीख जाएं। This is all and this is end of the class. We will be meeting tomorrow. Have a nice day. Thank you so much.